जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। इसके अंदर है मेरे पास एक windows tablet कह सकते हो आप, Asus VivoBook 13 Slate OLED T double three double zero K A। Quick unboxing
टेप के ऊपर टेप लगाया गया फ्रेंड्स।
बोलना जरूरी था भाई, Unboxing का स्वाद तो लेना ही पड़ेगा ना हर्षित। कैमरा पे जब तक ना खुले स्वाद नहीं आता ना। एक्चुअली मैं इसको मैं खोल दे रहा हूँ, बट इसके अंदर डब्बे डब्बे दिखेंगे। जाहिर सी बात है मैं इसको थोड़ा एक्सपीरियंस कर रहा था, सारा कुछ शेयर भी तो करना है। कुछ ऐसा होता बॉक्स, ऐसे बाहर आता ही है, मिठाई के डब्बे टाइप पैकिंग थी। इसके अंदर वीवो बुक मिलता, यहाँ डॉक्यूमेंट्स हैं, साथ में एक कैरी बैग, इसी के अंदर कीबोर्ड विद ट्रैक पैड और साथ में ये पीछे लगेगा ये मिलता है एक Asus Pen 2.0, जिसके बारे में अभी बात करेंगे। और ये है मेन डिवाइस जिसके बारे में मैं सारा कुछ शेयर करूंगा आपसे, डिस्प्ले, एक्सपीरियंस, परफॉर्मेंस किसके लिए है किसके लिए नहीं है, everything. And one more thing, ये वीडियो Asus के साथ कोलैबोरेशन में बन रही है, बट कोई भी प्रेशर नहीं है, सो सारे थॉट्स मेरे होंगे इस वीडियो के अंदर। तो बिंदास आप पूरी वीडियो जरूर देखिए, सब्सक्राइब करिए नए हैं चैनल पे तो। और इसका कॉन्सेप्ट काफ़ी एक कमाल का हो सकता है, जैसे कि मतलब आप सोचो जब भी मतलब एंड्रॉयड tablet या कोई भी टैबलेट जब भी बात किया जाता है, आप लोग अक्सर पूछते हो क्या ये पीसी को रिप्लेस कर पाएगा क्या। सो पीसी को कोई भी टैबलेट रिप्लेस नहीं कर सकता, क्योंकि विंडोज़ है ना, जो भी आप अपने पीसी या फिर लैपटॉप में सॉफ्टवेयर एक्सेस करते हो वो यहाँ कर पाओगे, इंटरनेट यूज़ करोगे, फुल फ्लैश वेबसाइट मिलेगी, तो इसको आप काइंड ऑफ windows tablet कह सकते हो। थिकनेस काफ़ी कम है, थिकनेस का अंदाज़ा आपको ऐसे लग जाएगा, देख लो ये फ़ोन है, सो काफ़ी स्लिम है। यहाँ ऊपर पावर बटन है और ये फिजिकल स्कैनर के साथ आता है, प्रेस एंड अनलॉक करना है इसको। बाकी प्लेन है। और ये लेफ्ट साइड सारे पोर्ट हैं, यहाँ पे three point five M jack है, थ्री डॉट टू जनरेशन टू की दो टाइप सी पोर्ट, एक माइक्रो एस डी पोर्ट है। यहाँ पे ना ऐसे बड़े वाला मल्टीमीडिया वाला होता जो डी एस एल आर वगैरह में लगते हैं ना, तो और बेटर हो सकता था, बट ये कोई एडिटिंग के लिए नहीं है। अभी सब कुछ एक्सप्लेन करूँगा तो शायद वो कॉन्सेप्ट की वजह से यहाँ मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस के लिए नॉर्मल मेमोरी कार्ड का दे रखा है। और फिर यहाँ पे स्पीकर है, दो इधर एंड दो जस्ट इस तरफ मिलेंगे। जितने साइज में ये है ना अपनी पूरी ताकत से चिल्लाता है भाई, काफ़ी लाउड है। और नीचे की तरफ keyboard लगेगा, बस इसमें जाके ये मैग्नेटिकली अटैच हो जाएगा। एंड ये पीछे की तरफ लगेगा, इसमें भी मैग्नेट वाला सिस्टम है, अटैच। इस पोजीशन से लेकर आप इसको यूज़ कर सकते हैं इस पोजीशन तक। यहाँ पे एक वॉल्यूम बटन मिल जाएगा। और इसका ट्रैक पैड मैंने एक्सपीरियंस करके देखा, काफ़ी अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। एंड keyboard का एक्सपीरियंस भी अटैचेबल जो keyboard आते हैं ना उस हिसाब से काफ़ी सही दे रखा है। प्रॉपर लैपटॉप में ज़्यादा बेटर वाले आते हैं, जाहिर सी बात है। लेकिन यहाँ पे सारी कीज़ हैं नम पैड को छोड़ के। और ये बैकलिट keyboard नहीं है। इसका वेट 1.4 केजी है, अगर इसको निकाल देते हैं ना फिर काफ़ी लाइट वेट हो जाएगा।
785 ग्राम के आसपास आता है। और भाई ये कंप्लीट जो है ना, ये मेटल बिल्ड के साथ आता है। बाकी मैं इसके डिस्प्ले के बारे में बात करना चाहूंगा, यही इसका सबसे ज़्यादा मेन हाईलाइटेड पॉइंट है। 13.3 इंच का ये एक full H D plus sixty hertz OLED display है। और जाहिर सी बात है भाई टैबलेट फॉर्म में बना तो ये टच स्क्रीन डिस्प्ले भी होगी और टच काफ़ी अच्छे से काम करता है। अब मैंने हाईलाइट पॉइंट क्यों कहा, क्योंकि एक तो OLED है, प्लस ये 10 बिट डिस्प्ले है, प्लस ये डॉल्बी विजन के सपोर्ट के साथ आता है और साथ में ये 550 निट्स ब्राइटनेस के साथ आता है, तो आउटडोर में भी आप अपना काम कर पाओगे। और साथ में डिस्प्ले भाई ऑटो ब्राइटनेस फीचर के साथ भी आती है। और मल्टीमीडिया का ध्यान रखते हुए भाई इसका जो रेशो है ना वो है sixteen raise to nine. Depend करता है किस रेशो में वीडियो है, नहीं तो जो नॉर्मल वीडियो होती है ना सिक्सटीन रेस टू नाइन वाली, जैसे मेरी ये वीडियो ये फुल स्क्रीन पे प्ले होगी, कोई भी ब्लैक बार वगैरह नहीं आते। जैसे वीडियो डॉल्बी विजन के साथ आती है, अलग ही लेवल से ब्राइट होके आता है, पॉपअप होके आता है। और जो इसके कलर्स हैं, व्यूइंग एंगल है ना, ये देख सकते हो आप, साइड से भी कोई दिक्कत नहीं होती, आप देख सकते हो बहुत अच्छे व्यूइंग एंगल है। यहाँ तक ले गया हूँ मैं ऑलमोस्ट 180 डिग्री, बस इतना करा कि कैमरे में दिख तो जाए, नहीं तो एकदम दिखेगा ही नहीं। तो बहुत अच्छे व्यूइंग एंगल है इसके। सो डिस्प्ले इसका सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड पॉइंट है। आई होप सारा कुछ यहाँ क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं इसका जो परफॉर्मेंस पार्ट है, यानी कि प्रोसेसर कौन सा यूज हुआ या स्पेसिफिकेशन क्या है। तो यहाँ पे एट जीबी का रैम है, L P D D R four X two nine three three megahertz, यही मैक्सिमम सपोर्ट करता है इसका processor. Two fifty six G B की एस एस डी है N V M E three dot O, जिसका रीड एंड राइट स्पीड भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। और जो प्रोसेसर है वो है Intel Pentium N six triple zero, four core four thread based, साथ में वाईफाई सिक्स कनेक्टिविटी के लिए डुअल बैंड। वैसे इसका सीनियरबेंच स्कोर मैंने चेक किया था, तो ये आप देख सकते हो। मैं प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ जो ज़्यादा मैटर करता है। तो यहाँ पे दो तरह के लोग होंगे, आप लोग जो इस प्रोसेसर के बारे में जानते होंगे, जो नहीं जानते होंगे। ये प्रोसेसर बहुत ही मतलब आपके बेसिक टास्क करने के लिए बना है। बेसिक लाइक यूट्यूब देखना, पेंटिंग करना, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड मतलब रन करना, जो आपके बिल्कुल कैजुअल काम होते हैं ना, उनको हैंडल करने के लिए बनाया गया है। ये एक प्राइमरी डिवाइस की तरह नहीं है। प्राइमरी मतलब जैसे प्रोडक्टिविटी करते हैं अगर आप बहुत ज़्यादा, आपके लिए नहीं है। अगर आप गेमिंग करते हो, आपके लिए नहीं है। अगर आप सोचते हो एडिटिंग करोगे, आपके लिए भी नहीं है। फिर आप सोचोगे भाई है किसके लिए ये? ये एक सेकेंडरी डिवाइस है। इसका कॉन्सेप्ट बड़ा ही सिंपल है। स्पेशली इसको बनाया गया मल्टीमीडिया कंजम्पशन के लिए। चलता फिरता टीवी बोल सकते हो आप इसको, या फिर आप अपना एक कुछ ऐसे ज़रूरी काम जो कि समटाइम्स आप जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, जहाँ पे मैं अपने छोटे मोटे काम कभी कभी कर सकूं, साथ में मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस कर सकूं, बेहतर डिस्प्ले, बेहतर ऑडियो वगैरह के साथ, उस कॉन्सेप्ट को ये फॉलो कर पाता है। आई होप ये मैं समझा पाया होऊंगा, क्योंकि इसकी जो प्राइसिंग मिलेगी ना आपको, जो मेरे पास है, इसकी जो प्राइसिंग है ये है सिक्सटी थ्री थाउजेंड, बिना ऑफर के बता रहा हूँ। और भी इसके वेरिएंट आते हो मैं वीडियो के लास्ट में शेयर करूंगा। तो इस रेट में डेफिनेटली आप कोई भी प्राइमरी काम करने के लिए बेटर पीसी या फिर Asus के इतने सारे लैपटॉप आते हैं, इवन गेमिंग लैपटॉप भी मिल जाते हैं। इसीलिए मैंने कहा ये एक प्राइमरी डिवाइस को रिप्लेस नहीं कर सकता, ये एक मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस या फिर सेकेंडरी डिवाइस की तरह छोटे मोटे काम करने के लिए है। और नेक्स्ट मैं बात करना चाहूँगा, जैसे कि ये आता है भाई आपका Windows 11 के साथ, और साथ में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का सब्सक्रिप्शन भी मिल जाएगा, तो वो सारी चीज़ें हैं। बाय the way इसमें एक्सटर्नल डिस्प्ले से कनेक्ट होने का ऑप्शन नहीं है, बाकी हाँ Windows 11 है तो आप स्मार्टफोन मिरर करना हो वो सारी चीज़ें आपस में सिंक होकर काम करेंगे। और अब नंबर है Asus Pen के बारे में बात करने का। और ऐसे इसको ओपन करेंगे तो इसको चार्ज करना पड़ता है यहाँ से, 12-14 घंटे के आसपास चलता है। इसको क्लोज करेंगे तो यहाँ एक फंक्शन बटन है, जैसे मैंने इसको दो बार प्रेस किया तो स्क्रीनशॉट लेने का आता नहीं, वो सब आ जाएगा। या फिर प्रेस एंड होल्ड किया मैंने तो यहाँ पर ओपन हो जाएगा व्हाइट बोर्ड, तो यहाँ पर आप अपनी कलाकारियाँ कर सकते हैं। और इसमें दो बटन भी मिलते हैं भाई, एक बटन से आप कुछ सेलेक्ट कर सकते हो और लेफ्ट वाले से ऐसे इरेजर वगैरह काम कर सकते हो। और यस, ये पाम रिजेक्शन के साथ आता है और प्रेशर सेंसिटिव है, ज़्यादा तेज़ दबाएंगे तो ज़्यादा ऐसे मोटी मोटी सी लाइन आती है। और इसको आप यहाँ जाके ना सारा single tap double tap function button को कस्टमाइज कर सकते हो। कोई भी एप्लीकेशन ओपन करना हो जो इसके अंदर है वो भी, या फिर आप जो प्रोग्राम इंस्टॉल करेंगे उसको भी सिलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे दो कैमरे मिलते हैं, एक यहाँ फ्रंट में 5 मेगापिक्सल और ये बैक साइड आप देख सकते हो यहाँ पर 13 मेगापिक्सल। ये 13 मेगापिक्सल वगैरह से टेस्ट करके हम लोग चेक कर रहे थे तो हमें ये समझ में आया जो बैक कैमरा है ना, इससे आप कभी-कभी कोई फ़ोटो लेनी हो जो आप डॉक्यूमेंट बनाने में काम ले, नोट्स वगैरह पे काम आ जाएगा। और फ्रंट वाले से वीडियो कॉलिंग के लिए भाई, या आपको मीटिंग करनी है, अटेंड करनी है, तो कुछ इस तरीके से इसकी वीडियो और ऑडियो क्वालिटी मिल जाती है। मेन कैमरे पे स्विच करना हो तो कुछ इस तरीके से मिलती है मेन कैमरे की क्वालिटी, ऑडियो का भी अंदाजा आपको लग गया होगा। तो एक माइक, दो माइक और यहाँ पे एक सेंसर बना हुआ है। एंड ये आता है 50 वोट आवर के बैटरी के साथ और 65 वोट के फास्ट चार्जर के साथ, टाइप सी बेस्ड। और साथ में इससे मैंने बैटरी वगैरह टेस्ट किया, 8 घंटे के आसपास आपको बैटरी लाइफ मिल जाएगा। तो ये मैंने सारा कुछ शेयर किया आपसे, और सही सही बताऊं तो ये कॉन्सेप्ट काफ़ी अच्छा है। अगर इस कॉन्सेप्ट के साथ ये लोग क्या करें, लाइक इसी के अंदर I three वगैरह प्रोसेसर ऐड किया जाए या बेटर प्रोसेसर ऐड किया जाए तो एक परफॉर्मेंस टारगेटेड भी बन सकता है। लेकिन एक बात ये भी है, लाइक अगर I three वगैरह ऐड करेंगे तो डेफिनेटली वो मुझे तो नहीं पता, लेकिन कैसे भी करके कूलिंग का भी मैनेजमेंट करना पड़ेगा इन्हें, because ये प्रोसेसर भाई पूरा कंप्लीट पीसी के लिए बनाए जाते हैं या लैपटॉप के लिए, फ़ैन वगैरह लगे रहते हैं ना। लेकिन ये इतना स्लिम है कि इसके अंदर कोई फ़ैन वगैरह नहीं लगाया गया। बाय the way आपके मन में आएगा भाई हीट हो रहा था क्या, तो इसका प्रोसेसर इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है तो ये उतना गर्म नहीं होता। लेकिन हाँ, आप काम करोगे तो ये वाला एरिया हल्का सा वार्म एक्स्ट्रा फील करोगे आप। फ़ोन वगैरह हीट होते हैं ना उनसे थोड़ा ज़्यादा, फ़ोन और इनके प्रोसेसर में फ़र्क होता है भाई। तो कॉन्सेप्ट काफ़ी अच्छा है, इसके अंदर सब कुछ काफ़ी कमाल का है, डिस्प्ले बिल्ड वगैरह सब कुछ, बस वहाँ प्रोसेसर पॉइंट इसका इसको कभी भी आपको प्राइमरी पीसी डिवाइस नहीं बनने देगा, ये सिर्फ सेकेंडरी या फिर मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस के लिए आपके। और इसके दो और वेरिएंट आएंगे भाई यहाँ पर, जिसमें एक का प्राइस 58,000 होगा, लेकिन वहाँ पे ईएमसी स्टोरेज मिलेगी और साथ में फोर जीबी रैम, एक्सेसरीज सारे मिलेंगे, डिस्प्ले वगैरह क्वालिटी बिल्ड वगैरह सेम है। और एक और आएगा एकदम लोअर वाला जिसमें एक्सेसरीज नहीं मिलेगा, ईएमसी स्टोरेज और फोर जीबी के साथ इसका प्राइस होगा 45,000 के आसपास। तो आई होप मैंने सब कुछ बता दिया होगा किसके लिए है किसके लिए नहीं है। आपका क्या थिंकिंग है इसके बारे में कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।